जब हम Amazon पे सेलिंग शुरू करते हैं, हम Amazon पे जो है वो अपने प्रोडक्ट लिस्ट कर देते हैं, उसके बाद में देखिए ऑर्डर्स जो है ना वो हमें तब रिसीव होंगे जब हमारे प्रोडक्ट जो है वो कस्टमर्स को दिखेंगे। इन शॉर्ट हमारे प्रोडक्ट की अगर विजिबिलिटी होगी कस्टमर्स को तब जो है वो हमारे ऑर्डर रिसीव होंगे। तो विजिबिलिटी प्रोडक्ट्स की तब आएगी जब प्रोडक्ट्स जो है वो हमारे रैंक करेंगे, मतलब रैंकिंग करेंगे। अगर कोई भी कस्टमर प्रोडक्ट सर्च करते हैं कोई भी पर्टिकुलर कीवर्ड डाल के, तो वहाँ पे अगर हमारे प्रोडक्ट रिलेटेड हुए और वो प्रोडक्ट रैंक करेंगे तो ही जो है वो कस्टमर्स को विजिबिलिटी मिलेगी और तो ही जो है वो उसके बाद में कस्टमर्स ऑर्डर प्लेस कर पाएंगे। जैसे मान लीजिए कस्टमर को कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट चाहिए और उसके लिए उन्होंने जो है वो कीवर्ड डाल के सर्च किया, और वो सर्च करने के बाद में अगर हमारा प्रोडक्ट उससे रिलेटेड है तो वो प्रोडक्ट कौन से पेज पे दिखा रहा है, वो पहले पेज पे टॉप पे दिखा रहा है, पहले पेज पे मिडल में दिखा रहा है, या पहले पेज पे एकदम बॉटम में शो कर रहा है, या फिर सेकंड पेज पे आ रहा है, थर्ड पेज पे आ रहे हैं, लास्ट पेज पे आ रहा है, कौन से पेज पे आ रहा है, वो बेसिकली रैंकिंग होता है। तो रैंकिंग जो है वो हमें समझना बहुत ज़रूरी होता है जब हम Amazon पे सेलिंग करते हैं। तो इससे हमें ओवरऑल आइडिया आता है थोड़ा बहुत कि भाई हम किस तरीके से रैंक कर रहे हैं और हमारे अगर ऑर्डर कम आ रहे हैं तो कहाँ पे जो है वो क्या इशू आ रहा है। रैंकिंग के साथ में तो कोई इशू नहीं है, ऐसा तो नहीं है कि भाई हमारे प्रोडक्ट्स को विजिबिलिटी ही नहीं मिल रही, कस्टमर्स को जो है वो दिख ही नहीं रहा। अब देखिए रैंकिंग समझने के लिए यहाँ पे एक चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है कि एक प्रोडक्ट जो, जैसे मान लीजिए हम स्लिंग बैग सेल कर रहे हैं, तो एक प्रोडक्ट की रैंकिंग अलग अलग हो सकती है डिपेंडिंग ऑन कीवर्ड कस्टमर जो है वो क्या डाल के सर्च कर रहे हैं। अब देखिए जितने भी कस्टमर्स होते हैं ना, ऐसा नहीं है कि सभी कस्टमर एक सेम प्रोडक्ट के लिए सेम कीवर्ड डाल के सर्च करेंगे। कीवर्ड जो है वो कस्टमर के माइंड में पहले से ही होता है कि भाई उनको जो प्रोडक्ट परचेज करना है वो किस टाइप का है, उससे रिलेटेड जो है वो कस्टमर्स कीवर्ड डाल के सर्च करते हैं। जैसे कि मान लीजिए हम स्लिंग बैग सेल कर रहे हैं, तो हो सकता है कोई कस्टमर जो है वो उसमें स्लिंग बैग कीवर्ड डाले, कोई कस्टमर जो है वो उसमें रेड स्लिंग बैग लिख के सर्च करे, कोई कस्टमर जो है वो लेदर रेड स्लिंग बैग जो है वो उसमें लिख के सर्च करे। तो ऐसे में क्या है, कस्टमर्स भी स्पेसिफिक होते हैं कई बार कीवर्ड्स को लेके, कस्टमर्स भी कीवर्ड जो है वो अलग अलग तरीके से डालते हैं, हमें भी जो है वो अलग अलग रैंकिंग मिलती है। तो हो सकता है जैसे अगर हम स्लिंग बैग बेच रहे हैं तो हो सकता है स्लिंग बैग कीवर्ड पे हमारे प्रोडक्ट को अलग रैंक मिले, हो सकता है वो दूसरे तीसरे पेज पे दिखाए। लेकिन अगर हम लेदर का रेड स्लिंग बैग बेच रहे हैं और कस्टमर स्पेसिफिक होकर सर्च कर रहा है कि रेड लेदर स्लिंग बैग, तो उसमें जो है वो हो सकता है हमारी विजिबिलिटी अलग आए, हो सकता है उस पर्टिकुलर कीवर्ड पे हम फर्स्ट पेज पे शो कर दें, क्योंकि जैसे जैसे कस्टमर स्पेसिफिक होते जाते हैं वैसे वैसे सर्च जो है वो नैरो डाउन होता जाता है, नैरो डाउन होता जाता है, तो वहाँ पे कंपटीशन भी थोड़ा सा कम रहता है और हो सकता है हमारे प्रोडक्ट को जो है वो वहाँ पे विजिबिलिटी मिल जाए। तो एक प्रोडक्ट के लिए अलग अलग कीवर्ड्स पे अलग अलग रैंकिंग हो सकती है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हम स्लिंग बैग बेच रहे हैं और स्लिंग बैग पे हमारी रैंकिंग नहीं है, हम उस पर तीसरे चौथे पेज पे दिखा रहे हैं, तो ऐसा नहीं है कि भी उस पर हमें ऑर्डर ही नहीं मिलेंगे। अगर कस्टमर ने कोई दूसरी सर्च टर्म यूज़ किया तो हो सकता है हमारा प्रोडक्ट जो है वहाँ पे टॉप में दिखा दे। अब देखिए रैंकिंग जो है वो कैसे काम करती है। देखिए Amazon पे जो रैंकिंग होती है ना वो Amazon का एक एल्गोरिदम है जिसको ए नाइन एल्गोरिदम भी बोलते हैं। ए नाइन एल्गोरिदम बेसिकली इसलिए बोलते हैं कि ए नाइन कंपनी है एक, उसने जो वो एल्गोरिदम डिज़ाइन किया है। हालांकि ए नाइन एल्गोरिदम ऑफिशियली कोई नाम नहीं है, बहुत जगह पे यूज होता है कि Amazon का A nine algorithm, A nine algorithm, ये ऑफिशियली ए नाइन एल्गोरिदम जैसी कोई चीज़ नहीं है।
ए नाइन कंपनी ने इसको डिज़ाइन किया है, इसलिए जो है वो इसको ए नाइन एल्गोरिदम बोल देते हैं, ठीक है। अब इंटरनली एल्गोरिदम कैसे काम करता है ये किसी को नहीं पता है। कुछ एक यहाँ पे चीज़ें हैं मोटा मोटी जिनको अगर हम ध्यान में लेके चलते हैं, जिन पे अगर हम वर्क करते हैं तो हमारा प्रोडक्ट जो है वो Amazon के सिस्टम में रैंक कर सकता है। कुछ बेसिक सी चीज़ें हैं जिन पे हमें ध्यान देने की जरूरत है जब आप Amazon पे सेल करते हैं। देखिए होता क्या है, जब Amazon पे कस्टमर्स कोई भी क्वेरी डाल के प्रोडक्ट सर्च करते हैं तो होता क्या है, सबसे पहले तो मैचिंग होती है कि भी कस्टमर ने क्वेरी डाली रेड स्लिंग बैग। अब रेड स्लिंग बैग से रिलेटेड Amazon का सिस्टम क्या करेगा कि भाई जितने भी प्रोडक्ट्स Amazon में हैं रेड स्लिंग बैग से रिलेटेड, Amazon का सिस्टम उनसे मैच करवाएगा कि भाई इतने प्रोडक्ट, जैसे कि मान लीजिए एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार जो भी प्रोडक्ट है वो मैच होंगे कस्टमर्स की क्वेरी के। फिर उसके बाद में क्या है, उनकी रैंकिंग होगी कि भी कस्टमर्स ज़्यादातर रेड स्लिंग बैग लिख के सर्च करते हैं तो ये प्रोडक्ट उनके बाय करने के ज़्यादा चांसेस है। अब वो रैंकिंग जो है वो अलग-अलग फैक्टर्स के हिसाब से हो सकती है। हो सकता है वो प्रोडक्ट की रेटिंग के हिसाब से हो कि जिस प्रोडक्ट पे ज़्यादा रेटिंग्स है, ठीक है, जो कस्टमर की क्वेरी से मैच कर रहा है, जिस पे ज़्यादा रेटिंग है। अब उसमें सेलर्स की रेटिंग भी कंसिडर की जाती है, प्रोडक्ट की रेटिंग भी कंसिडर की जाती है, फिर उसके बाद में उसके कितने यूनिट सोल्ड हुए हैं ये भी उसके अंदर कंसिडर किया जाता है, ठीक है। उसके बाद में उसके ऊपर कस्टमर का इंटरेक्शंस कैसा है वो सारी चीज़ें भी जो कंसिडर की जाती है। तो रैंकिंग के लिए कुछ एक चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं कि उन पे अगर हम ध्यान देंगे या उन पे अगर हम काम करेंगे तो हमारे प्रोडक्ट्स की जो है वो रैंकिंग सुधर सकती है। तो बेसिकली क्या होता है कि ओवरऑल रिलेवेंस देखा जाता है कि कस्टमर्स ने क्या क्वेरी डाल के सर्च की और कितना जो प्रोडक्ट है वो उससे रिलेट कर पा रहा है, कितने उसके चांसेस है उसको बाय करने के लिए। अब इसमें कस्टमर जो है वो प्रोडक्ट के साथ में कैसे इंटरेक्ट कर रहे हैं वो भी देखा जाता है कि भाई क्लिक थ्रू रेट क्या है। क्लिक थ्रू रेट का सिंपली मतलब होता है कि कितनी बार प्रोडक्ट जो है वो हमारा सर्च में आया और कितनी बार कस्टमर्स ने उसके ऊपर जो है वो क्लिक किया, क्लिक थ्रू रेट कितना है, ठीक है। उसके बाद में कन्वर्जन रेट जो है वो क्या है, मतलब कि कितनी बार कस्टमर्स ने क्लिक किया और उसमें से कितने लोगों ने जो है वो परचेज किया। तो अगर जैसे मान लीजिए कि कस्टमर रेड स्लिंग बैग लिख के सर्च कर रहे हैं और वहाँ पे हमारा प्रोडक्ट सर्च में आ रहा है, तो 100 बार हमारा प्रोडक्ट सर्च में आया और उसमें से 30 बार कस्टमर्स ने जो है वो उसके ऊपर क्लिक किया, तो हमारी क्लिक थ्रू रेट जो है वो 30% वहाँ पे होगी। और अगर 100 कस्टमर्स ने उसके ऊपर क्लिक किया और उनमें से 20 लोगों ने उसको परचेज कर लिया तो हमारी कन्वर्जन रेट जो है वो वहाँ पे 20% हो गई। तो बेसिकली इस तरीके से सी टी आर और क्लिक थ्रू रेट डिसाइड होती है। तो ये बहुत सारे फैक्टर होते हैं जिनकी, जिनको मिला के डिसाइड होता है कि Amazon पे हमारा प्रोडक्ट जो है वो कैसे रैंक करेगा। तो रैंक करवाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, हम लिस्टिंग ऑप्टिमाइजेशन कर सकते हैं। लिस्टिंग ऑप्टिमाइजेशन बेसिकली एक प्रोसेस रहती है कि जब हम प्रोडक्ट की लिस्टिंग करते हैं तो वो लिस्टिंग को इस हिसाब से करें कि Amazon का सिस्टम जो है वो हमारे प्रोडक्ट को ईजिली समझ पाए कि ये प्रोडक्ट बेसिकली क्या है और कस्टमर्स की जो सर्च क्वेरीज रहती हैं उनसे हमारा प्रोडक्ट जो है वो मैच हो पाए। कई बार क्या करते हैं सेलर्स, मैंने देखा है कि जब लिस्टिंग करते हैं तो वो उस पर ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं, वो बेसिक बेसिक चीज़ें जो है वो उसमें डालते हैं और उसके बाद में प्रोडक्ट को लाइव कर देते हैं और फिर सोचते हैं कि भाई हमारा ऑर्डर जो है वो नहीं आ रहा।
तो बेसिकली पहले Amazon के सिस्टम को पता चलना चाहिए कि ये प्रोडक्ट जो है वो ओवरऑल क्या है, क्या इसकी डिटेलिंग है। जितनी ज़्यादा डिटेलिंग हम डालेंगे उतना ही ज़्यादा ईजी होगा Amazon के सिस्टम को अंडरस्टैंड करने में कि भी कौन से कस्टमर्स की सर्च क्वेरीज के सामने हमारा प्रोडक्ट जो है वो पुट करना है। लिस्टिंग ऑप्टिमाइजेशन में हम क्या कर सकते हैं, प्रोडक्ट के जितने भी एट्रीब्यूट्स रहते हैं, मैंने बहुत बार देखा सेलर्स डालते ही नहीं है। प्रोडक्ट जब हम लिस्ट करते हैं बहुत सारे वहाँ पे एट्रीब्यूट्स डालने के ऑप्शन आते हैं, वो हमें सारे डालने चाहिए। जितने भी ऑप्शन हमारे दे रखे हैं और जो प्रोडक्ट से रिलेटेड है वो वहाँ पे सारे फुलफिल करने चाहिए। उसके बाद में प्रोडक्ट की इमेजेस जो है वो हमें हाई क्वालिटी की रखनी रखनी चाहिए। एडिशनली अगर हम चाहें तो वीडियो भी वहाँ पे ऐड कर सकते हैं, जिसका काफ़ी बेनिफिट जो है वो मिलता है कन्वर्जन रेट बढ़ाने में, क्योंकि अगर हम वीडियो ऐड वहाँ पे करेंगे तो कस्टमर्स जो है वो प्रोडक्ट को ईजिली समझ पाएंगे। अगर ईजिली अंडरस्टैंड कर पाएंगे तो वो सेल में कन्वर्ट हो गए। अगर सेल में कन्वर्ट होंगे तो कन्वर्जन रेट हमारी बढ़ेगी, कन्वर्जन रेट बढ़ेगी तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे प्रोडक्ट की रैंकिंग जो है वो सुधरेगी। तो वीडियो हम वहाँ पे ऐड कर सकते हैं। ए प्लस कंटेंट जो है वो हम वहाँ पे ऐड कर सकते हैं। ए प्लस कंटेंट अगर हम डालेंगे तो डेफिनेटली हमारे प्रोडक्ट का एस जो है वो अच्छा होगा। उसके बाद में बैक एंड कीवर्ड्स पे हमें जो वो काफ़ी ध्यान देना है। बैक एंड कीवर्ड्स के ऊपर मैंने डिटेल में जो वो एक वीडियो बना के रखी हुई है। प्रोडक्ट ऐड करने से पहले अगर हम थोड़ा बहुत रिसर्च कर लेंगे कि भी इस प्रोडक्ट से रिलेटेड कौन से कौन से कीवर्ड्स है और हम वो कीवर्ड्स अगर उसमें डालते हैं हमारे प्रोडक्ट लिस्टिंग के टाइम में, चाहे वो शॉर्ट टेल कीवर्ड्स हो चाहे लॉन्ग टेल कीवर्ड्स हो, शॉर्ट टेल लॉन्ग टेल दोनों अगर कीवर्ड्स हम डालते हैं तो बेनिफिट होगा सर्च में प्रोडक्ट आने में। तो ये कुछ बेसिक टेक्निक्स है जो हम यूज़ करेंगे हमारी लिस्टिंग ऑप्टिमाइजेशन के लिए, तो डेफिनेटली हमारे प्रोडक्ट को जो है वो सर्च में आने में यहाँ पे हेल्प मिलेगी। लिस्टिंग ऑप्टिमाइजेशन से रिलेटेड मैंने प्रोडक्ट लिस्टिंग वाली वीडियो में भी काफ़ी डिटेल में बात की है, जहाँ पे हमने एक प्रोडक्ट जो है वो लिस्ट करके देखा है। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि भी प्रोडक्ट कैसे लिस्ट करना है तो आप वो वीडियो जो है वो चेकआउट कर सकते हैं। उसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, साथ में कीवर्ड वाली वीडियो का भी लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ से आपको ओवरऑल जो है वो इसका आइडिया आ जाएगा। अब और चीज़ हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे देखिए कस्टमर्स के साथ में एंगेजमेंट बढ़ा सकते हैं। कैसे बढ़ा सकते हैं? प्रोडक्ट्स के ऊपर क्वेश्चंस रहते हैं, क्यू एन ए का ऑप्शन होता है जहाँ पे कस्टमर जो है वो क्वेश्चंस पूछ सकते हैं प्रोडक्ट से रिलेटेड, तो हम वो उन क्वेश्चंस के आंसर कर सकते हैं। कस्टमर्स के अगर हमारे प्रोडक्ट्स पे रिव्यू ज़्यादा आते हैं तो हमारे प्रोडक्ट जो है वो अच्छे तरीके से रैंक करते हैं। तो ओवरऑल सिस्टम कैसे काम करता है, देखिए कस्टमर ने कोई सर्च में क्वेरी डाली, वहाँ पे अपना प्रोडक्ट जो है वो दिखाया, कस्टमर ने जब उनको परचेज़ किया फिर वो प्रोडक्ट जो है वो Amazon के एल्गोरिदम में गया कि इस पर्टिकुलर क्वेरी पे ये प्रोडक्ट जो है वो कस्टमर इंटरेस्टेड है, इसमें जो है वो परचेज़ कर रहे हैं। जैसे जैसे उस पर्टिकुलर क्वेरी पे या उन पर्टिकुलर कीवर्ड्स पे हमारे प्रोडक्ट्स की परचेजिंग होगी, फिर उन पे फीडबैक्स आएंगे, रिव्यूज़ आएंगे, तो जितनी सी टी आर होगी या कन्वर्जन रेट होगी उसके हिसाब से Amazon उसको उतना हाई पुश करेगा और जितना हाई पुश करेगा उसके हिसाब से जो है वो और ज़्यादा कन्वर्जन या फिर सी टी आर उसको मिलेगी। तो एक लूप होता है या फिर ऐसा मान सकते हैं कि एक सर्कल होता है जिसमें जो ये पूरा सिस्टम चलता है। तो ऐसा नहीं है कि अगर हमारा प्रोडक्ट किसी एक पर्टिकुलर कीवर्ड पे रैंक नहीं कर रहा तो उस पर ऑर्डर नहीं आएंगे।
एक प्रोडक्ट से रिलेटेड बहुत सारे कीवर्ड्स होते हैं कस्टमर्स के माइंड में, कौन से भी कीवर्ड पे जो है वो हमारा प्रोडक्ट रैंक कर सकता है। ओवरऑल हमें देखने की क्या ज़रूरत है कि हमारे प्रोडक्ट पे रैंकिंग अच्छी हो, हम C T R click through rate जो है वो सुधारें। अब क्लिक थ्रू रेट जो है वो सुधरेगी हमारे प्रोडक्ट पे अगर हमने इमेज जो है वो अच्छी डाल रखी है। अब जैसे मान लीजिए कि एक प्रोडक्ट है उसकी पाँच सात इमेजेस रहती है, लेकिन हम प्राइमरी इमेज है वो ऐसे डालते हैं जिस पे कस्टमर जो है वो क्लिक करे। Amazon हमें ए बी टेस्टिंग का ऑप्शन देता है जहाँ पे हम जो वो दो इमेजेस के बीच में टेस्ट भी करवा सकते हैं कि कौन से इमेज पे जो वो ज़्यादा क्लिक हो रहे हैं। तो हम प्राइमरी इमेज अगर वो रखते हैं जो इम्प्रेसिव हो, जिस पे ज़्यादा क्लिक हो, तो जाहिर सी बात है कि कस्टमर्स उस पर ज़्यादा क्लिक करेंगे तो उसकी सी टी आर जो है वो बढ़ेगी, और क्लिक अगर ज़्यादा होंगे तो वो चांसेस है कि कस्टमर्स वहाँ पे आके अगर हमने वीडियो डाल के रखी हुई है, ए प्लस कंटेंट डाल के रखा हुआ है, तो उसको जो है वो परचेज भी कर ले तो हमारी कन्वर्जन रेट भी जो है वो उसमें बढ़ जाए, और परचेजिंग ज़्यादा होगी तो जाहिर सी बात है कि रिव्यूज़ भी जो है वो वहाँ पे ओवरऑल आने वाले हैं। तो बेसिकली अगर हम लिस्टिंग ऑप्टिमाइज़ करते हैं, सही तरीके से प्रॉपर तरीके से लिस्टिंग करते हैं, उसके बाद में सी टी आर बढ़ाने की कुछ टेक्निक्स अपनाते हैं, उसके बाद में कन्वर्जन क्रिएट करने की कुछ टेक्निक्स करते हैं, साथ ही साथ अगर हम अपने प्रोडक्ट्स के ऊपर कुछ ऑफर्स डालते हैं, जैसे कि डील टाइम में कुछ ऑफर्स आते हैं, हम अगर डिस्काउंट डालते हैं, जैसे कि पाँच परसेंट दस परसेंट डिस्काउंट डालते हैं डील्स के टाइम में, या फिर जैसे मान लीजिए कि सेल का टाइम रहता है उस टाइम में अगर हम कुछ डिस्काउंट्स या ऑफर डालते हैं तो वहाँ पे चांसेस है कि हमारा प्रोडक्ट जो है वो रैंक करे और कस्टमर्स को जो है वो विजिबिलिटी मिले हमारे प्रोडक्ट की, ताकि हमें ऑर्डर जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा रिसीव हो। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें थी Product Ranking से रिलेटेड। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। बाकी ई कॉमर्स से रिलेटेड वीडियोस के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।